Hello everyone, welcome to FearNot Classes. आज के इस वीडियो लेक्चर्स में मैं आपको ट्रायंगल्स चैप्टर से MCQs करवाने वाला हूँ। ये आपका पार्ट वन है और इस पे पार्ट टू भी आएगा जिसमें हम लोग और अच्छे लेवल का क्वेश्चंस करेंगे। ये आपका बेसिक लेवल का क्वेश्चंस है। चलिए हम लोग ये जानते हैं सबसे पहले कि कोई भी दो ट्रायंगल सिमिलर हमारे कब होते हैं। चलिए पहले हम लोग दो ट्रायंगल बनाते हैं, उसके बाद हम लोग ये समझते हैं कि वो दोनों सिमिलर कब हो गए। तो देखिए हम लोग दो ट्रायंगल बना रहे हैं। मान लीजिए पहला ट्रायंगल का नाम दे दिए ए बी और सी, और दूसरा ट्रायंगल का नाम हम लोग दे रहे हैं यहाँ पे डी ई और एफ। देखिए ए बी सी और डी ई एफ तभी सिमिलर होगा जब इसके तीनों एंगल्स और इसके तीनों साइड का रेशियो दूसरे त्रिभुज के तीनों एंगल और इसके तीनों साइड के रेशियो के इक्वल हो जाए। इसका क्या मतलब है, देखिए अगर ये एंगल हम बोल रहे हैं एंगल ए एंगल डी के बराबर है, एंगल बी आपका एंगल ई के बराबर है और एंगल सी आपका एंगल एफ के बराबर है। तो देखिए इसका तीनों एंगल दूसरे ट्रायंगल के तीनों एंगल के बराबर हो गया। और अगर हम ये बोल दें कि इसके तीनों साइड का रेशियोज भी इसके तीनों साइड के रेशियोज के इक्वल है, इसका क्या मतलब है, देखिए अगर A B by D E बराबर हो जाए A C by D F बराबर हो जाए B C upon E F. देखिए इसका तीनों एंगल्स तो पहले से हम बराबर कर दिए, एंगल ए बराबर क्या है एंगल डी, एंगल बी बराबर क्या है एंगल ई और एंगल सी बराबर क्या है एंगल एफ। देखिए इसका तीनों एंगल्स बराबर है, ठीक है, और इसका तीनों साइड का रेशियोज क्या है इक्वल है। और यहाँ पे देख लीजिए साइड का रेशियो मतलब करस्पॉन्डिंग साइड, देखिए यहाँ पे ए बी, ए बी यही साइड है, तो ए बी किस एंगल के सामने आ रहा है, तो एंगल सी के सामने क्या है ए बी। तो देखिए एंगल सी इक्वल किसके है एंगल एफ के, तो एंगल एफ के ही सामने वाला साइड यहाँ भी लेना है नीचे में, तो एंगल एफ के सामने आपका क्या है डी ई। तो इसी को हम लोग बोलते हैं करस्पॉन्डिंग साइड, मतलब जो एंगल बराबर है उसी के सामने का साइड भी क्या, साइड का रेशियोज भी क्या होगा इक्वल होगा। ऐसा नहीं कि एंगल सी और एफ बराबर है और इसका कोई भी साइड एक ले लीजिए ए बी और एक ई एफ के बराबर होगा, ये आपका गलत हो जाएगा। अगर एंगल सी बराबर एंगल एफ है तो इसके करस्पॉन्डिंग साइड कौन होगा, सी के सामने जो भी साइड है। देखिए सी के सामने क्या साइड है ए बी, और एफ के सामने कौन साइड है एफ के सामने डी ई साइड है तो इसका रेशियो ये हुआ आपका करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो। अगर यहाँ पे डी ई के बदला अगर ई एफ आप ले लेते हो तो वो करस्पॉन्डिंग साइड नहीं कहलाएगा। और ये आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है क्योंकि इसी पे आधारित आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। देखिए अगर क्वेश्चन में अगर हमको कोई भी दो ट्रायंगल को सिमिलर चेक करना होगा तो हम बार-बार ये छः पॉइंट थोड़ी ना चेक करेंगे कि अगर तीनों एंगल्स बराबर होगा और तीनों साइड का करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होगा तब हम बोलेंगे कि वो ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है। इतना चेक करने में आपको क्या होगा, टाइम जाएगा। इसलिए कुछ रूल्स बना हुआ है, थ्योरम बना हुआ है, उसकी सहायता से आप बहुत तीन ही पॉइंट अगर आप उसको इक्वल कर देते हो तो आपका क्या होगा, सिमिलर हो जाएगा दोनों ट्रायंगल। तो वो कौन सा थ्योरम है, कौन सा रूल्स है, उसको हम लोग पहले समझते हैं। तो देखिए सबसे पहला है आपका एस ए एस सिमिलैरिटी। चलिए सबसे पहले मैं आपको एस ए एस सिमिलैरिटी क्या होता है ये समझा देता हूँ कि मान लीजिए कि ए बी सी और पी क्यू आर दो ट्रायंगल है और इसमें एंगल ए और एंगल पी इक्वल दिया हुआ है और इस दोनों ट्रायंगल को बनाने वाली साइड, देखिए एंगल ए को कौन कौन सा साइड बना रहा है, ए बी और ए सी बना रहा है। इसी तरह एंगल पी को कौन सा साइड बना रहा है, पी क्यू और पी आर बना रहा है। अगर इस दोनों का रेशियोज भी इक्वल होगा तो वो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा एस ए एस सिमिलरिटी से। मान लीजिए कि हम ये बोले कि A B by P Q बराबर है A C by P R के, लेकिन एंगल ए एंगल पी के बराबर ना हो कि एंगल बी एंगल क्यू के बराबर है, तो क्या इस कंडीशन में हमारा ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होगा? तो आंसर है नहीं होगा। सिमिलर उसी कंडीशन में होगा एस ए एस सिमिलरिटी से जब जो ये साइड का रेशियो जो इक्वल है उसके बीच का एंगल इक्वल होना चाहिए। इसलिए यहाँ पे एस ए एस में भी ए देखिए एंगल ए का मतलब क्या होता है, एंगल बीच में लिखा हुआ है, तो उस दोनों साइड जो रेशियो इक्वल है उसी के बीच का एंगल भी इक्वल होना चाहिए, तभी क्या होगा, वो दोनों ट्रायंगल सिमिलर होगा। तो चलिए इसी एस ए एस सिमिलरिटी पे आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, उसको हम लोग करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर एक में आपका ये बोल रहा है कि if in a triangles A B C and D E F, A B by E F is equal to A C by D E. देखिए साइड का रेशियो इक्वल दे दिया है, तब आपसे पूछ रहा है कि then they will be similar, तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर आपका कब होगा। तो सबसे पहले हम लोग ए बी सी और डी ई एफ बना लेते हैं। देखिए ए बी सी और सेकेंड ट्रायंगल कौन सा आपका, डी ई एफ। देखिए क्वेश्चन से क्या दिया हुआ है कि ए बी और ई एफ का जो रेशियो है वो इक्वल है ए सी और डी ई के, तो ए बी को पकड़िए, ए बी ये रहा और ई एफ कौन है, तो ई एफ ये है। ये दोनों का रेशियो ए सी और डी ई के बराबर है। तो ए सी आपका ये रहा और डी ई कौन सा है, तो डी ई आपका ये रहा। तो देखिए इस दोनों साइड का रेशियो इस दोनों साइड के रेशियोज के क्या है, इक्वल है। तो अगर ये दोनों सिमिलर तभी होंगे जब इस जो दोनों साइड का रेशियोज इक्वल है उसके बीच का एंगल्स भी इक्वल हो जाए। देखिए इस दोनों साइड के बीच का एंगल क्या है, एंगल ए, और इस दोनों साइड के बीच का एंगल कौन सा, एंगल ई। अगर आपका एंगल ए इक्वल हो जाए किसके, एंगल ई के, तब क्या होगा, ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा। तो हमको यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। एंगल ए को क्या होना पड़ेगा, एंगल ई के इक्वल। तो देखिए किस ऑप्शन में एंगल ए एंगल ई के इक्वल है, तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में आपका एंगल ए एंगल ए की ई के इक्वल है। तो जब एंगल ए एंगल ई के इक्वल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ए बी सी सिमिलर हो जाएगा डी ई एफ के, किससे, तो एस ए एस सिमिलैरिटी से। ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर वन। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो में आपका ये दिया हुआ है कि if A B C similar D E F and E F is equal to one by three B C, then area of triangle A B C ratios triangle D E F is. देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि ए बी सी और डी ए एफ दो ट्रायंगल है जो कि सिमिलर है और E F is equal to one by three B C. तब आपसे पूछ रहा है कि ट्रायंगल ए बी सी का एरिया और ट्रायंगल डी ई एफ का एरिया का रेशियोज क्या होगा। तो आप जहाँ भी पढ़े होइएगा वो आपको पढ़ाए होंगे कि कोई भी दो सिमिलर, कोई भी दो ट्रायंगल अगर सिमिलर होते हैं तो उनके जो बेस का रेशियो होता है, ठीक है, जो बेस का रेशियोज होगा उस बेस के रेशियोज का क्या होगा, स्क्वायर होता है एरिया का रेशियो। ठीक है, बेस के रेशियो का स्क्वायर होता है एरिया का रेशियो। तो अगर हम यहाँ से बेस का रेशियोज निकाल ले तो हम लोग क्या करेंगे, एरिया का रेशियोज इजली निकल जाएगा, क्योंकि क्या करेंगे हम उसका स्क्वायर कर देंगे। तो देखिए आपका बेस का रेशियोज दिया भी हुआ है, क्वेश्चन से दिया हुआ है E F is equal to one by three B C. तो ये B C by E F अगर मैं आपसे पूछूं तो क्या हो जाएगा, देखिए बी सी ये ई एफ को इधर लाए हैं तो ये देखिए थ्री ऊपर चला जाएगा और वन क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो B C by E F का रेशियो क्या हो जाएगा आपका, थ्री रेशियो वन हो जाएगा। देखिए triangle A B C similar किसके है, डी ई एफ के। तो triangle देखिए triangle A B C similar है ट्राइंगल डी ई एफ के, तो ए बी सी का साइड क्या है, बी सी है। यहाँ देखिए ए बी सी का साइड क्या है, बी सी, जिसका रेशियो क्या है, थ्री है, और डी ई एफ का साइड क्या है, ई एफ, इसका रेशियो क्या है, वन है। तो साइड का रेशियो आपका कितना आ गया, थ्री रेशियो वन। तो इसका एरियाज का रेशियो क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर कर दीजिए, थ्री का स्क्वायर क्या होगा नाइन और वन का स्क्वायर क्या होगा वन। तो एरिया का रेशियो क्या हो जाएगा, नाइन रेशियो वन। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन आपका हो गया option D nine ratio one. देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में आपका ये बोल रहा है कि if a triangles and a parallelogram are on the same base, बोल रहा है कि एक ट्रायंगल्स और एक पैरेललोग्राम सेम बेस पे है and between the same parallel side, और एक ही पैरेलल साइड के बीच में है, then what is the ratio of the triangle to the area of parallelogram. तो बोल रहा है आपका ट्रायंगल का एरिया और पैरेललोग्राम का एरिया के रेशियो क्या होगा। तो सबसे पहले हम लोग एक पैरेललोग्राम बनाते हैं। मान लीजिए कि एक ये क्या है, पैरेललोग्राम है पी क्यू आर, और इसी में आपका बोल रहा है कि एक ट्रायंगल बना हुआ है सेम बेस पे, ठीक है। तो मान लीजिए ये क्यू आर है, इसी पे एक पैरेललोग्राम बना हुआ है पी क्यू आर एस, और इसी बेस क्यू आर पे एक और ट्रायंगल बना हुआ है क्यू आर टी। देखिए सेम बेस पे एक ट्रायंगल भी बना हुआ है और सेम बेस पे क्या बना हुआ है आपका पैरेललोग्राम भी बना हुआ है, और देखिए दोनों सेम पैरेलल साइड के बीच भी है। तब आपसे पूछ रहा है कि ये ट्रायंगल का एरिया और इस पैरेललोग्राम के एरिया का रेशियोज क्या होगा। तो देखिए इस दोनों के लिए आपका हाइट क्या हो जाएगा, सिर्फ एक ही एच हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग निकालते हैं ट्रायंगल का एरिया। तो ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, one by three base, base यहाँ पे देखिए क्या आपका क्यू आर, और हाइट, हाइट क्या है यहाँ पे एच। तो ट्रायंगल का एरिया क्या आ गया, one by two Q R into H. अब निकालते हैं हम लोग पैरेललोग्राम का एरिया। तो पैरेललोग्राम का एरिया क्या होता है, बेस इंटू हाइट। इसका बेस क्या है क्यू आर, तो Q R into height, height क्या है इसका, इसका भी हाइट क्या है एच ही है, तो एच। और इस दोनों का ही क्या निकालना है आपका, रेशियो निकालना है। तो देखिए ट्रायंगल का क्या आ गया, one by two Q R into H, इसका रेशियो निकालना किससे, पैरेललोग्राम से। तो पैरेललोग्राम का एरिया क्या है क्यू आर इंटू एच। देखिए एस से एस कैंसिल हो जाएगा, क्यू आर से क्यू आर कैंसिल हो जाएगा, तो one by two ratio one आया। तो इसको जब आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो क्या आएगा, वन रेशियो टू, यानी ट्रायंगल का रेशियो वन होगा और पैरेललोग्राम का दो। तो किस ऑप्शन में वन रेशियो टू है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए में वन रेशियो टू है। तो यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार में आपका ये बोल रहा है D and E are respectively the points on the sides A B and A C of a triangle A B C.
Such that AD is equal to 2, BD is equal to 3 and BC is equal to 7.5 centimeter and DE parallel है BC के, then length of DE is। देखिए एक ट्रायंगल है आपका A B C, A B C, जिसमें डी और ई एक पॉइंट है किस पे, ए बी और ए सी पे। तो ए बी पे एक पॉइंट है डी और ए सी पे एक पॉइंट है ई। तो जब आप इसको मिलाइएगा तो क्वेश्चन से दिया हुआ है कि डी ई पैरेलल है किसके, बी सी के। देखिए आगे बोल रहा है कि A B C such that A D is equal to two, ये लेंथ आपका दिया हुआ है दो, बी डी थ्री ये दिया हुआ है three, B C seven point five, देखिए ये बी सी आपका सेवन पॉइंट फाइव दिया हुआ है, एंड ये तो हो गया डी ई पैरेलल किसके है, बी सी के। तब आपसे पूछ रहा है कि डी ई का लेंथ क्या होगा, ये लेंथ आपसे पूछ रहा है कि क्या होगा। तो देखिए ये लेंथ कैसे निकालेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पे भी आपका सिमिलैरिटी ही यूज होगा। देखिए अगर ये दोनों लाइन पैरेलल है तो ये एंगल किसके बराबर होगा, इस एंगल के बराबर होगा, और ये एंगल आपका किसके बराबर होगा, इस एंगल के बराबर होगा। क्यों, करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होता है, इसलिए ये एंगल इसके इक्वल है और ये एंगल इसके इक्वल है। तो देखिए triangle A D E similar होगा बड़ा ट्रायंगल ए बी सी के। कैसे, देखिए इसमें ट्रायंगल डी ई ए में एंगल ए किसके बराबर है, एंगल ए के, क्योंकि देखिए बड़ा वाला भी ट्रायंगल में एंगल ए ही है और छोटा वाला ट्रायंगल में भी क्या है, एंगल ए ही है। और देखिए छोटा वाला ट्रायंगल का एंगल ए डी ई किसके बराबर है, बड़ा वाला ट्रायंगल के एंगल ए बी सी के बराबर है। और तीसरा छोटा वाला ट्रायंगल का angle A E D, angle A E D ये बड़ा वाला ट्रायंगल के एंगल ए सी बी के बराबर है, एंगल ए सी बी के बराबर। देखिए जब भी कभी किसी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स इक्वल हो जाते हैं तो वो तीनों, वो दोनों ट्रायंगल क्या होगा, सिमिलर होगा। किससे, तो ए ए ए सिमिलैरिटी से, ठीक है। तो ये जो दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है, तो इसके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियोज भी क्या होगा, इक्वल होगा। तो देखिए एंगल ए के सामने कौन सा साइड है आपका, डी ई, लिख लीजिए डी ई किस, और बड़े ट्रायंगल में एंगल ए के सामने कौन सा साइड है, सेवन पॉइंट फाइव। अब देखिए छोटे ट्रायंगल में एंगल ई के सामने कौन सा साइड है, दो, और बड़े ट्रायंगल में एंगल सी के सामने कौन सा साइड है, देखिए ए बी है, ए बी का लेंथ कितना है, तीन दो पाँच यूनिट। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, डी ई आ जाएगा। देखिए तो डी ई बराबर क्या होगा, seven point five into two, तो सेवन पॉइंट फाइव में दो से गुना करेंगे तो कितना होगा आपका, पंद्रह हो जाएगा। और देखिए ये नीचे आ जाएगा पाँच, तो पाँच दिया पंद्रह। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ गया? थ्री। तो option number B is the right answer. चलिए अब चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में आपका ये बोल रहा है कि which geometric figure are always similar. तो देखिए ऑप्शन नंबर वन में है आपका सर्कल्स, बी में है circles and all regular polygons, C में है सर्कल एंड ट्रायंगल्स और डी में है रेगुलर। तो देखिए आपका जो सर्कल्स होता है और कोई भी रेगुलर पॉलीगन्स होता है, ये दोनों हमेशा क्या होता है आपका सिमिलर होता है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन क्या हो गया? Option B, circles and all regular polygons. देखिए कोई छोटा सर्कल है, मान लीजिए इसका रेडियस are है, और कोई बड़ा सा सर्कल इसका रेडियस बड़ा सा आर है, तो ये दोनों हमेशा क्या होगा? सिमिलर होगा। और सभी रेगुलर पॉलीगन्स भी क्या होता है? सिमिलर होते हैं। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर छः में आपका ये दिया हुआ है कि ए बी सी सिमिलर किसके है? पी क्यू आर के, और एंगल बी बराबर आपका दिया हुआ है फिफ्टी डिग्री और एंगल सी बराबर आपका दिया हुआ है सेवेंटी डिग्री। तब आपसे पूछ रहा है कि एंगल पी क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग दो ट्रायंगल बना लेते हैं, एक है ए बी सी और दूसरा कौन है? पी क्यू आर, जिसमें बोल रहा है ए बी सी सिमिलर है पी क्यू आर के, तो ए एंगल ए के इक्वल कौन सा एंगल होगा? एंगल पी इक्वल होगा, और एंगल बी के इक्वल कौन सा एंगल होगा? एंगल क्यू। तो देखिए एंगल बी आपका ये है और एंगल क्यू ये है, ये दोनों क्या होगा? इक्वल होगा। और बी क्वेश्चन से कितना दिया हुआ है? फिफ्टी डिग्री, इसका मतलब क्यू भी कितना होगा? फिफ्टी डिग्री होगा, ठीक है। और एंगल सी इक्वल होगा किसके? एंगल आर के। तो एंगल सी आपका कौन है? ये, इसका मान कितना दिया हुआ है? सेवेंटी डिग्री, तो एंगल आर का मान भी कितना होगा? सेवेंटी डिग्री। तब आपसे पूछ रहा है कि एंगल पी क्या होगा। तो देखिए एंगल पी के क्या होगा? एंगल ए बराबर होगा एंगल पी के। तो आपको पहले से पता है कोई भी ट्रायंगल का तीनों कोनों का योग क्या होता है? एक सौ अस्सी डिग्री होता है, और दो कोण इसका पता है आपको क्यू और आर. तो क्यू और आर का योग कितना है? सेवेंटी प्लस फिफ्टी, तो यहाँ से जोड़िएगा तो वन ट्वेंटी। और हमको पता है कि तीनों का योग कितना होता है? वन एट्टी होता है। इसका मतलब एंगल पी कितना होगा? सिक्सटी होगा। तब ना वन ट्वेंटी में सिक्सटी ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? वन एट्टी हो जाएगा। तो इसका मतलब एंगल पी कितना है? सिक्सटी डिग्री। और जब एंगल पी सिक्सटी है तो एंगल ए भी कितना होगा? सिक्सटी ही होगा। तो एंगल पी और एंगल ए क्या है? इक्वल है किसके? सिक्सटी डिग्री के। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बी सिक्सटी डिग्री। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में आपका ये बोल रहा है कि in triangle D E F G H E L G H is a line parallel to E F. देखिए सबसे पहले हम लोग बनाएंगे D E F, D E F. इसमें बोल रहा है कि जी एच पैरेलल है किसके? ई एफ के। देखिए ई एफ यही है, तो ई एफ के पैरेलल एक लाइन खींचते हैं जी एच।
बोल रहा है cutting D E and G, देखिए डी ई को किस पे काट रहा है, जी पे, और डी एफ को एच पे। तब बोल रहा है कि if D E is equal to sixteen point five, देखिए ये डी ई पूरा लेंथ कितना दिया हुआ है, sixteen point five, D H five दिया हुआ है। देखिए ये जो लेंथ है ये आपका कितना है फाइव, और एच एफ सिक्स है, ये लेंथ कितना है आपका सिक्स है। तब पूछ रहा है कि जी ई कितना होगा, देखिए जी ई कितना होगा, ये दोनों क्या है पैरेलल है, और इससे पहले अभी तुरंत बताएँ कि ये छोटा ट्रायंगल बड़ा ट्रायंगल के क्या होता है सिमिलर होता है। देखिए इसके सामने आपको निकालना क्या है जी ई, तो देखिए जी ई कहाँ पकड़ लीजिए, जी ई यही है, ठीक है। तो जी ई आपका कब निकलेगा, जब जी डी आप निकाल लोगे तो क्या होगा, सिक्सटीन पॉइंट फाइव में से जी डी घटा देंगे तो क्या निकल जाएगा आपका, जी डी जी ई निकल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या निकालना होगा यहाँ पे जी डी, तो जी डी किस एंगल के सामने है, इस एंगल के सामने है, तो इस एंगल के सामने क्या है जी डी, और ये एंगल बड़ा वाला किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, तो इसके सामने कौन सा है सिक्सटीन पॉइंट फाइव, ये बड़ा वाला लेंथ सिक्सटीन पॉइंट फाइव, तो sixteen point five is equal to, देखिए अब इसके सामने कौन सा है, छोटा ट्रायंगल में इस एंगल के सामने कौन है फाइव, तो फाइव, और बड़ा ट्रायंगल में इस बड़े एंगल के सामने कौन है, देखिए ये पूरा होगा छः पाँच ग्यारह। अब इसको काट दीजिए, देखिए नीचे से नीचे काट रहे हैं, ग्यारह एक ग्यारह, ग्यारह पचे पचपन, इसलिए जी डी आपका क्या हो जाएगा, इस दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए वन पॉइंट फाइव में फाइव से, तो जब इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो क्या होगा पंद्रह पचे पचहत्तर यानी सेवन पॉइंट फाइव, तो आपका क्या आ गया जी डी आ गया कितना सेवन पॉइंट फाइव। लेकिन आपसे पूछ कौन रहा है, आपसे जी डी नहीं पूछ रहा है, जी ई पूछ रहा है, तो जी ई बराबर क्या होगा सिक्सटीन पॉइंट फाइव, इस देखिए इस पूरे में से अगर जी डी घटा देंगे तो क्या आ जाएगा जी ई आ जाएगा, तो जी डी का मान कितना है सेवन पॉइंट फाइव, तो इसमें से घटाइए सोलह में से साढ़े सोलह में से साढ़े सात घटा दीजिएगा तो क्या बचेगा आपका नाइन बच जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन क्या हो गया ऑप्शन ए नाइन। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर एट में आपका ये बोल रहा है कि in a rectangle length eight centimetre breadth six centimetre then diagonal. देखिए कोई भी रेक्टेंगल में आपका लेंथ और ब्रेथ क्या होता है दिया रहता है, तो आपसे अगर डायगोनल डी पूछा जाए तो क्या होगा, डी इज इक्वल टू हो जाता है under root L square plus B square. तो देखिए एल आपके पास क्या है लेंथ आठ है, तो आठ का स्क्वायर क्या होगा चौंसठ, और बी क्या होता है ब्रेथ, ब्रेथ क्या है छः है, तो छः का स्क्वायर क्या होगा छत्तीस, दोनों को ऐड कीजिएगा चौंसठ प्लस छत्तीस क्या हो जाएगा आपका एक सौ, और एक सौ का अंडर रूट लीजिएगा तो क्या होगा दस, तो आपका क्या होगा डायगोनल का मान कितना आ गया दस सेंटीमीटर। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर एट।